एक अक्टूबर 2024 को इरान ने इसराइल पर करीब 200 बैलेस्टिक मिसाइल तागी थी इरान ने यह हमला अपने डिप्टी कमांडर अबास निलो फुरुशान और हिजबुल्ला प्रमुख हसन नस्रल्ला की मौत का बदला लेने के लिए किया था लेकिन इस हमले के बाद इसराइल ने इरान को इसका मूँ तोड जवाब देने की गसम खाई थी और इसके बाद से ही इरान के परमाणू और तेल ठिकानों पर आईडिएफ के हमलों का खत्रा बना हुआ था लेकिन 26 अक्टूबर 2024 को इसराइल ने इरान के कई सेने ठिकानों पर ताबर तोड हमले किये इन हमलों को लेकर आईडिएफ का दावा है कि इस अटैक में इरानी एरे डिफेंस सिस्टम पूरी तरह से फेल हो गए वहीं दूसरी तरफ इन हमलों को लेकर इरान ने उस वक्त कोई कड़ी प्रतिकरिया नहीं दी थी लेकिन अब इरान के सुप्रीम लीडर आयातुलाख हमने इने इसराइल को एक बहुत बड़ी धमकी दी है जी हाँ जिस अंदाज में ये धमकी दी गई उसका तरीका भी अपने आप में हैरान करने वाला है दरसल खामनेई ने ट्विटर पर इसराइली भाषा हैब्रो में एक संदेश लिखा और यह संदेश सीधे इसराइल को दिया गया खामनेई ने अपने इस ट्विटर पोस्ट में लिखा हम उन्हें इरानी लोगों की ताकत, शमता, आविसकार और इच्छा शक्ती के बारे में समझा देंगे आपको बता दें कि खामनेई के इस संदेश से पहले इसराइल के लड़ाकु जेट्स ने इरान के तहरान, खुजेस्तान और इलम प्रांथ को हवाई हमलों से दहला दिया था हाला कि इरान का कहना है कि इसराइल के इस हमले में उसे सीमित नुकसान हुआ, वहीं इरानी आर्म फोर्स के जनरल स्टाफ ने भी एक बयान जारी किया है आर्म फोर्स ने अपने बयान में कहा कि इस्राइली हमलों के वक्त इरान के एर डिफेंस सिस्टम ने ततपरता से काम किया जिससे कुछ रेडार्स को सीमित नुकसान हुआ, बड़ी संख्या में इस्राइली मिसाइलों को इंटरसेप्ट किया गया और दुश्मन के जेट्स को इरान के एर स्पेस में घुसने से रोका गया, इस्राइली जेट सीमित संख्या में लंबी दूरी की मिसाइलों से हलके विस्फोटक से हमला कर पाए, यह हमले इराक में अमेरिकी सेना द्वारा गस्त किये जाने वाले इलाकों से किये गए आपको बता दें कि इस्राइल के इस हमले में इरान के चार सैनिक मिसाइलों को इंटरसेप्ट करने के दौरान मारे गए और यही वज़ा है कि अब इरान ने कह दिया है कि वो इस्राइल से इस हमले का बदला जरूर लेगा वहीं दूसरी तरफ एरान के राजदूत में सायोक्त राष्ट को सूचित कर दिया कि वो इसराइल पर जवावी हमला जरूर करेंगे हलाकि इस सब के बीच गौर करने वाली बात ये है कि एरान के राष्ट पती मसूत पेजस्कियन ने फिर से कहा है कि वो इसराइल के साथ युद्ध नहीं चाहते लेकिन एरान इसराइली हमलों का उपयोक्त जवाब देने के लिए तैयार है दरसल पेजस्कियन का कहना है कि हम युद्ध नहीं चाहते लेकिन हमें अपने देश की सुरक्षा करने का अधिकार है हम इसराइली सरकार की आक्रमक्ता का उपयोक्त जवाब देंगे आपको बता दें कि पेजस्कियन ने अपने इसी बयान में अमेरिका पर भी हमला किया इरान का कहना है कि अमेरिका इसराइल को बेलगाम छोड़कर इलाके में युद भड़का रहा है और अगर इसराइल की आक्रमक्ता इसी तरह से जारी रही तो इलाके में तनाव और ज्यादा बढ़ जाएगा इसके अलावा पेजस्कियन ने अमेरिका के उपर धोखा देने का आरोप लगाया पेजस्कियन का कहना है कि अमेरिका ने हमसे युद खत्म कराने का वादा किया था बदले में उसने शर्त रखी थी कि इरान हमला ना करे लेकिन उन्होंने अपना वादा पूरा नहीं किया झाल Państwa झाल नहीं जट खत्म करें नहीं कि अन्होंने नहीं करता है झाल कुद नहीं कि अ mucha थी कि आप सले कि आप